इतनी गतिवीदियां और उल्टी धाराएं चाल रही हैं मैं जादा से मैं ही लिविसीप में दो-चार शब्दे बोलना चाहूंगी और अगर आप लोग की सहमती हो तो प्लीज एक बार हाथ जरूर हुलाएं अगर हम लोग देखें और अनिमाल लगाएं की चारो तरफ हंदुस्तान या हंदुस्तान से बाहर हर जगा मंदी दोरेजगारी वरस्काचार शोर्सन गरीबी अमीरी ऐसे कितनी समझ साह हैं जिन से बड़े लोगों का नहीं पता है बट हम आम आदमी आज जूज रहे हैं अगर आज आज आप इंसान हर किछी से बात करें सब लोग यहीं बोलेंगे कि बहन या माता जी हमलेग पे बस अपनी रोजी रोटी दोवक्त की रोटी प्रेट बर रहे हैं और मेरे जहां तक की मानना है कि हमारों आजर इस धर्ती पे आज हम जनम लिये हैं और इस नेचर में प्रकेर्थी में हमलग हैं तो अगर हम लोग उमीद लगाए और देखें तो इस दुनिया में पूरी भरपूर संपदा हमारे पास है अपिंग संपदा भरपूर है लेकिन ये संपदी कुछ लोगों के हाथ में हैं जैसे अगर मैं आपको एक बहुत चोटा सा धारंद है तो मेरा एक घर है घर में दस लोग हैं और मैंने दस सेब खरी दे अपने बच्चों को बाटने के लिए अब उस दस लोग की वज़ा अगर दो सेब लोग आ गए उस सेब को कैसे बाटा जाए बंदर बाद चालू लड़ाई जगड़े तो प्रकिर्टी में जो संपदा भी है वो सिमित है पर उनमें से जो संपदाए है वो कुछ ही लोगा के हाथ में है अगर मैं ये मानूं कि ए अगर आप पूरी दुनिया को पूरी संपदा को लें चाहे वो धन हो चाहे प्रकिर्टी हो तो सिर्फ एक पसेंट लोग श्यालीस परसेंट के मालिक है अगर ऐसा चलता रहा है तो बेरोजगारी मंदी वहष्टासार आवश्य होंगे दूसरों मैं आपको एक रिपोर्ट पता दूँ मुझे मालूम में कितने लोग इससे अग्वत होंगे सिर्फ तीन सबसे आमीर लोग हैं इस दुनिया में जो केवल और केवल 48 48 संपती के देशों के खुद के मालिक हैं और मांच 85 अमीर लोगों की कुछ संपती दुनिया की आधी आबादी यानि सारे तीन से ज्यादा हमारी आवादी है और उन साथ अरग की लोगों को ये पूरी जैसे आप माली के रोटी, कप्रा, मकान, वर्सिस चिकिस्सा ये पांच चीजे मिनीमम रिक्वार्मेंट जो हर इंसान को चाहिए छोटे से लेकि बड़े कप्रा, रोटी, कप्रा, मकान, वर्सिस च किस्सा, तो मेरा सवाज ये है कि क्या हमें आज की देट में, आज की सुरत में बर्पूर बाकरा में रोटी या कप्रा, या मकान, या चिकिस्सा मिल रहा है शायद नहीं, तो इसका मिवारन कैसे किया जाए, आज आप जिस भी, मैं क्या बोलू, चाहे किसी भी पार्टी को चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो या बीजेपी पार्टी हो और आज हम देख रहे हैं कि हमारे पास